Hey everyone, welcome to CLAT point and let's start आज का the Hindu news discussion. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के न्यूज़पेपर डिस्कशन की। काफ़ी कुछ है पढ़ने के लिए, तो शुरू करेंगे। उससे पहले अगर आप लोग CLAT 2024 के लिए मॉक टेस्ट देख रहे हैं तो 1599 में 35 प्लस फुल मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं, 200 प्लस सेक्शनल टेस्ट आपको मिलने वाले हैं। आप हमारी ऐप डाउनलोड करके वहाँ से इसमें इनरोल कर सकते हैं। अगर आप CLAT 2024 के लिए क्रैश कोर्स देख रहे हैं तो भी आप हमारी ऐप डाउनलोड करके वहाँ से उसमें इनरोल कर सकते हैं। If you are preparing for NLSAT, तो NLSAT का कोर्स, मॉक्स, बुक्स अगर आप वो चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारी ऐप को चेक कर सकते हैं। हर कोर्स के पीछे उसका पूरा डिटेल दिया हुआ है, डेमो सैंपल्स दिए हुए हैं, डेमो लेक्चर्स दिए हुए हैं। आप एक बार तसल्ली से देख लीजिए, अगर अच्छा लगता है तो गेट योर सेल्फ इनरोल्ड। अब आगे बढ़ेंगे, उससे पहले देखिए आज है Second October, गांधी जी की जयंती है। और सिर्फ गांधी जी की नहीं, हमारे जो लाल बहादुर शास्त्री जी हैं उनकी भी आज के दिन जो है वो जयंती है। और बस ये रहता है कि सारी चीज़ें जो हैं वो मार्ग गांधी जी के नाम से हैं, तो इतना इनका नाम आता नहीं है, बट आज के दिन लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती है। बट आज हमारा जो टॉपिक है वो होने वाला है पहला कि गांधी जी के बारे में कुछ चीज़ें जानते हैं, उनकी जयंती के बारे में कुछ चीज़ें जानते हैं। तो Second October 2023 जो आज की डेट है, ये जो है ना गांधी जी की आपकी होने वाली है वन फिफ्टी फोर्थ एनिवर्सरी। कौन सी होने वाली है? वन फिफ्टी फोर्थ Gandhi Jayanti है आज के दिन। और मैंने जैसे आपको बताया लाल बहादुर शास्त्री जी को भी हम सेम डे ट्रिब्यूट देते हैं। गांधी जी का जो जन्म है ना वो Second October 1869 में हुआ था, पोरबंदर गुजरात में। अब ऐसा मत सोचना कि गांधी जी टॉपिक जो है ना वो स्टैटिक ही जीके है, नहीं, वो अभी जयंती से रिलेट करके आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें इनके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है। तो Second October 1869 को पोरबंदर गुजरात में गांधी जी की जन्म हुई थी। ये लॉयर रह चुके हैं, पॉलिटिशियन थे, सोशल एक्टिविटिस्ट थे, राइटर थे और बाद में नेशनलिस्ट मूवमेंट के लीडर भी बने थे against the British rule of India. अब जैसे एक क्वेश्चन मैं आपको इसी में फ्रेम करके बता देता हूँ कैसे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, आप यही देख सकते हो। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि गांधी जी जो हैं इनमें से क्या नहीं थे, ठीक। एक ऑप्शन दिया लॉयर, दूसरा ऑप्शन दिया एक्टर, तीसरा ऑप्शन दिया राइटर, चौथा ऑप्शन दिया एक्टिविटिस्ट, है ना। तो यहाँ पे अगर नहीं पता होगा तो फिर गड़बड़ कर देंगे। एक्टर तो चलो मैंने बहुत ऑब्वियस दे दिया था, बट उसके जगह पे कुछ भी दे सकते हैं, पायलट दे दिया या कुछ इस तरीके की चीज़ें दे दी, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसीलिए कुछ चीज़ें थोड़ा ओपन माइंड से सुना करो, समझा करो, और लगे इंपॉर्टेंट कि भाई याद नहीं रहेगा तो उसको थोड़ा सा नोट डाउन मार दिया करो। सत्याग्रह, गांधी जी आपको पता ही है अपने सत्याग्रह आंदोलन के लिए फेमस हैं। सबसे पहले इन्होंने 1893 से 1915 के बीच में साउथ अफ्रीका में किया था। वहां पे देखिए साउथ अफ्रीका के अंदर जो है रेसिज्म बहुत ज़्यादा था, मतलब ब्लैक एंड वाइट इस तरीके की चीज़ें करी जाती थी। तो गांधी जी जो हैं उसके अगेंस्ट में वहाँ पे फाइट करते हैं, तो वो उनका पहला सत्याग्रह था। और उसके बाद साउथ अफ्रीका से गांधी जी वापस इंडिया आ जाते हैं, जिसको हम आज की डेट में आ, क्या बताते हैं, आ, प्रवासी दिवस मनाते हैं। चलो उसको भी हम बाद में बात करेंगे, थोड़ा सा और इसके बारे में जान लेते हैं। आज का दिन जो है ना international day of non violence भी ऑब्जर्व किया जाता है यूएन के द्वारा, और गांधी जी के नाम पे एक पीस प्राइज का भी स्थापना करी गई है, वो भी दिया जाता है। रविन्द्रनाथ टैगोर जी का ऐसा कहा जाता है कि महात्मा जो है, गांधी जी को महात्मा का टाइटल जो है वो आपके रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने दिया था। गांधी जी का पूरा नाम मुझे सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है, क्योंकि महात्मा तो हम लोग बोलते हैं महात्मा गांधी, बट नाम कुछ और था ना, क्या था बताना। अब हम अगर आज की जो एनिवर्सरी है इसकी थीम की बात करें तो इस बार की इस एनिवर्सरी की थीम है एक तारीख एक घंटा एक साथ। ये 2 अक्टूबर की Gandhi Jayanti जी की थीम है। इसमें ये कहा गया था कि भाई 1 अक्टूबर के दिन एक आवर जो है सारे सिटीजन जो हैं वो आके श्रमदान करें। श्रमदान मतलब सफाई करने में सहयोग करें। तो वो इस बार की जो है वो थीम है, एक तारीख एक घंटा एक साथ। इसके बाद गांधी जी जो हैं वो 1915 9 जनवरी को साउथ अफ्रीका से रिटर्न आ जाते हैं और उस दिन को हम भारतीय प्रवासी दिवस की तरह भी सेलिब्रेट किया जाता है। ये सेलिब्रेट इसलिए किया जाता है कि जो बाहर रह रहे हैं भारत के लोग, वो भारत की डेवलपमेंट में कितना योगदान कर रहे हैं। और गांधी जी जो हैं वो नाइन्थ ऑफ जनवरी को वापस आ जाते हैं 1915 में, और वहाँ से नाइन्थ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाने लगा है। एक इनकी और बी आर अंबेडकर साहब की बहुत इंपॉर्टेंट एक पैक्ट था, पूना पैक्ट, वो क्या था थोड़ा समझा देता हूँ। देखो, ब्रिटिशर्स ने सेपरेट इलेक्ट्रोड का कॉन्सेप्ट लाया था। सेपरेट इलेक्ट्रोड में वो क्या करते थे कि भाई मुस्लिम्स लोग जो हैं सिर्फ मुस्लिम्स को चुन सकते हैं, है ना, तो इस तरीके की चीज़ें वो करके लाए थे। 1990 मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में आया था, बट ये आपके अभी काम का नहीं है। अगर इलेवन ट्वेल्थ में मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी होगी किसी ने तो उसको पता होगा, लेकिन अभी आपके में स्टैटिक जीके नहीं आती तो इतना नहीं जाना है डिटेल में। तो सेपरेट इलेक्ट्रोड का कॉन्सेप्ट लाया गया था, ठीक है, मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स करके कॉन्सेप्ट था, वहां से आई थी सारी चीज़ें। तो सेपरेट इलेक्ट्रोड में ये होता था कि भाई देखो कोई एक्स नाम का लीडर है, अगर वो from belongs from Muslim community तो उसको सिर्फ मुस्लिम लोग ही वोट दे सकते हैं, उसको और कोई कम्युनिटी वोट नहीं दे सकती है। तो पहले ये रिलीजन के बेसिस पे लाया था। हुआ क्या कि देखिए बी आर अंबेडकर साहब S C S T categories के लोगों के लिए आवाज़ उठा रहे थे और वो ये चाह रहे थे कि इनका भी रिप्रेजेंटेशन बढ़े। तो ब्रिटिशर्स ने सेपरेट इलेक्ट्रोड का कॉन्सेप्ट जो है वो S C S T category में भी ले आया। मतलब कि भाई अब S C S T category में भी बंदे जो हैं वो सिर्फ उन्हीं को वोट दे सकते हैं और उन्हीं को चुन सकते हैं। इससे क्या होता, समाज में जो है बहुत ज़्यादा एक दूसरे के प्रति डिस्क्रिमिनेशन बढ़ता, डिवाइड वाला कॉन्सेप्ट और बढ़ता। गांधी जी को ये चीज़ समझ में आ गई थी। गांधी जी जी जो हैं इसके अगेंस्ट में व्रत पे चले गए थे, उसको फास्ट बोलते हैं कि जब मैं कुछ खाऊंगा नहीं, है ना, मुझे एग्जैक्ट अभी नाम याद नहीं आ रहा है, पूना जेल में थे वो, तब हुआ था। तो इसीलिए उनको समझाने के लिए, और अंबेडकर जी इस चीज के फेवर में थे सेपरेट इलेक्टोरेट के, जो कि अंबेडकर जी का ही मानना था कि भाई S C S T community को रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए। तो गांधी जी जो हैं उनको मनाने के लिए अंबेडकर साहब जो हैं वो पूना वाली जेल में जाते हैं, यरवदा जेल थी आई थिंक, और वहां पे दोनों के बीच में पूना पैक्ट होता है। उसमें ये होता है कि देखो सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं करने देंगे हम, S C S T category के लोगों के लिए रिप्रेजेंटेशन की सीट्स रिजर्व कर देंगे कि भाई इस जगह पे वही लड़ सकते हैं और वोट सब देंगे। तो ये बेसिक डिफरेंस था सेपरेट इलेक्टोरेट में और जो गांधी जी और बी आर अंबेडकर ने एक प्रपोजल लाया था पूना पैक्ट के थ्रू, ठीक है। गांधी जी की जो बुक्स हैं जो उन्होंने लिखी हैं उसमें एक है हिंद स्वराज, एक है Hind Swaraj my experiment with truth, इनकी ऑटोबायोग्राफी है। इनकी मृत्यु जो है वो नाथूराम गोडसे ने करी थी 30 जनवरी 1948 को। 30 जनवरी को हम एज ए मार्टियर्स डे की तरह मार्क करते हैं। तो ये थोड़ा सा गांधी जी के बारे में बेसिक था। देखो ऐसा नहीं है गांधी जी के बारे में पढ़ने में बहुत कुछ है, पर वो स्टैटिक पार्ट है। इनके सारे आंदोलन, ये वो चंपारण वाला मूवमेंट, ये सब नहीं पूछेंगे आपसे एग्जाम में। लेकिन गांधी जी के ऊपर पैसेज आ सकता है, अभी जो कि करंट इवेंट है, इस बार की थीम पे कंटेक्स्ट आ सकता है और कुछ उनके लाइफ से रिलेटेड चीजें पूछी जा सकती हैं। तो वो हमने सारी यहाँ पे कवर कर ली है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्योंकि एज पर CLAT वो स्टैटिक जीके नहीं पूछते हैं, या NLSAT की बात करें तो स्टैटिक जीके नहीं पूछते हैं, पर करंट से स्टैटिक पूछा जा सकता है, तो वो जितना पूछा जा सकता है हमने देख लिया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगली न्यूज है, oil firms raises ATF and commercial LPG price. तो देखिए महंगाई जो है वो बढ़ती जा रही है और उसका एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या है, कॉमर्शियल सिलेंडर का दाम बढ़ रहा है। वैसे तो आप लोगों को शायद पता हो, पर जिनको नहीं पता है बता देता हूँ। कॉमर्शियल सिलेंडर ना, जैसे जो रेस्टोरेंट्स वाले होते हैं, जो ढाबे वाले होते हैं, वो लोग यूज़ करते हैं, थोड़ा बड़ा होता है साइज में, ठीक है। तो कॉमर्शियल सिलेंडर का प्राइस जो है वो ढाई सौ रुपये के आसपास आई थिंक बढ़ा है। अब ये एग्जैक्ट रेट और ये आपके काम का नहीं है, ये एग्जाम में नहीं पूछेंगे, थोड़ा सा नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि हाँ ये हो रहा है। और जो एविएशन फ्यूल है, जो फ्लाइट्स, जो एरोप्लेन्स जो हैं, जो फ्यूल यूज़ करती हैं, उसका प्राइस भी बढ़ा है। तो इसका क्या डायरेक्टली आपको इंपैक्ट दिखेगा टिकट के प्राइसेस बढ़ने पे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। इसके बाद J N J not to enforce patent on TB drug. पहले ना थोड़ा सा मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, ठीक है, इसको समझने की कोशिश करिएगा। एक दवाई होती है जिसको हम बोलते हैं Generic ड्रग और एक होती है Branded ड्रग, ठीक। अब मैं आपको ना इसको बहुत सिंप्लीफाइड वे में समझाता हूँ जिससे आपको आइडिया लगे कि हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे इसको आप ऐसे एग्जाम्पल के तरीके से समझो कि एक दवाई है जिसका नाम है एक्स, ठीक है। वो एक्स नाम की दवाई जो है वो किसी एक बहुत फेमस कंपनी जैसे कि जे एन जे ने ही बनाई है, ठीक।
अब इसकी जो मार्केट रेट होगी ना वो बहुत महंगी होगी, क्योंकि ये एक ब्रांडेड दवाई है और जे एन जे ने बनाई थी, ठीक है। इसी दवाई का जो फॉर्मूला है जो इसमें यूज हुआ है बनाने के लिए, उसी का फॉर्मूला यूज करके बहुत सारी जेनेरिक दवाइयां भी यूज हुई होंगी जो सरकारी दुकानों पे आपको देखने को मिलती हैं। वो बहुत सस्ते दाम में सेम फॉर्मूले की चीज आपको मिल जाती है, लेकिन वो ब्रांडेड नहीं होती है, इसीलिए वो सस्ते दामों में मिलती है। अब आप इसको ऐसे भी समझिए कि क्यों ये कंपनियां इतना लाभ उठाती हैं। जैसे इसी का केस का एग्जाम्पल ले लो, ये टीबी की जो ड्रग है ना, ये जॉनसन एंड जॉनसन ने बनाई है। जॉनसन एंड जॉनसन जो बेबी पाउडर वाली कंपनी है वही, उसने इस टीबी की दवाई को बनाया है। इसका नाम है बायोडीन समथिंग नाम था, रुक जाओ मैं नाम भी आपको बता देता हूँ, ठीक है, जस्ट गिव मी सेकंड। हाँ, बेडाक्विलिन, बेडाक्विलिन। अब हम बात करते हैं, जैसे बेडाक्विलिन जो दवाई है ना, इस पे बहुत सारे रिसर्च पे पैसे खर्च किए गए, इसके ऊपर पूरा दिमाग लगाया और जॉनसन एंड जॉनसन ने इसको बना डाला, ठीक है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ वही ट्राई कर रहे थे, बहुत सारी कंपनियां ट्राई कर रही थी, लेकिन बनाया किसने? जॉनसन एंड जॉनसन ने। और अपना एक अच्छा खासा पोर्शन जो है कमाई का वो इन्होंने रिसर्च पे लगाया, तब जाके दवाई बनी है। तो होता क्या है कि जैसे कोई भी कंपनी जब इस तरीके की दवाई बनाती है और वो उसको खोज लेती है, तो कुछ साल के लिए जो गवर्नमेंट्स हैं वो उसको पेटेंट राइट दे देती हैं। पेटेंट राइट मतलब कि भाई ये दवाई जो है ना सिर्फ जॉनसन एंड जॉनसन बनाएगी और कोई नहीं बनाएगा। जैसे मान लो दस साल के लिए मिल गया, पांच साल के लिए मिल गया, तो उस समय सिर्फ जॉनसन एंड जॉनसन उस दवाई से कमाई करेगी, बाकी कंपनियां नहीं कर पाएंगी, ठीक है। बट जैसे ही वो पेटेंट खत्म हो जाएगा पांच साल का, तो उसके बाद बाकी कंपनियां भी इस फॉर्मूला का यूज करके अपने हिसाब से दवाइयां बना सकती हैं और अलग अलग नामों से दवाइयां मिलने लग जाएंगी। तो ये होता है। तो टीबी की जो दवाई है ना बेडाक्विलिन, इस पे Johnson and Johnson second patent मांग रहा था। मतलब देखो जो बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं वहां पे तुम ये करो ठीक है, लेकिन ट्यूबरक्लोसिस ना अफ्रीकन कंट्रीज और बहुत सारी गरीब कंट्रीज में, इवन इंडिया को भी आप ले लो, बहुत बड़ी एक मैसिव प्रॉब्लम है। अब वहां पे अगर दवाइयां महंगी कर दी जाएंगी तो लोग उसको फिर अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे। तो ये चाह रहे थे कि पूरे वर्ल्ड के ऊपर इनको पेटेंट मिल जाए। मैं आपको बहुत मतलब लेमन लैंग्वेज समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, है क्या पूरा मामला। तो 134 कंट्रीज में इनको अलाउ नहीं किया गया है। 134 कंट्रीज में जो गरीब कंट्रीज हैं या जो डेवलपिंग कंट्रीज कुछ हैं, जो लो इकोनॉमी कंट्रीज हैं, वो इसमें इंक्लूडेड है। तो ये इनका तरीका होता है जिस तरीके से दवाई मैन्युफैक्चर कंपनीज जो हैं वो आप देखते हो कि पैसा कमाती हैं, ठीक है। अब इसमें देखो जैसे ब्रांड, अब मैंने यहाँ पे बोला ना कि जेनेरिक दवाई क्या होती है, ब्रांड नेम की दवाई क्या होती है, तो देखो कोई डिफरेंस नहीं होता है ब्रांड नेम और जेनेरिक दवाई में, इंग्रेडिएंट्स लगभग लगभग सेम होते हैं, पर ब्रांड वाली हायर होती है कॉस्ट में, ये लोअर होती है कॉस्ट में। जेनेरिक फॉर्म एग्जिस्ट करती है, ऑलवेज कवर्ड, ठीक है।
एफडीए के द्वारा अप्रूव्ड होती है, ये भी अप्रूव्ड होती है, नो डिफरेंस, मोस्टली अप्रूव्ड होती है, नो नो डिफरेंस। लेकिन आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ, पैकेजिंग जो है जेनेरिक डिवाइस की बहुत सिंपल होती है, इसकी बड़ी अच्छी होती है। जेनेरिक दवाइयों में एक दिक्कत आ जाती है, जैसे आपको याद है अभी कुछ दिन पहले हरियाणा की एक कंपनी का नाम आया था कि भाई अफ्रीका में सीरप पी के लोगों की मृत्यु हो गई थी, तो वो जेनेरिक दवाई थी। तो जेनेरिक दवाइयों में दिक्कत थोड़ी सी हो जाती है। दूसरी, जेनेरिक दवाइयों की अवेलेबिलिटी हर जगह नहीं है। जैसे कि आप किसी डॉक्टर के पास गए तो उसने जो आपको दवाइयाँ लिखेगा ना, वो ब्रांड की दवाइयाँ लिखेगा, जो कि उससे उसको कमीशन मिलता है। तो जेनेरिक दवाइयाँ आपको मिलेंगी ही नहीं। तो जेनेरिक दवाइयों को पहले सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई वो अवेलेबिलिटी ज़्यादा बढ़ा दे, तब तो लोग उसको यूज़ कर पाएंगे, वरना लोग यूज़ ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो वो वाली चीज़ है। बाकी आप इन दवाइयों को महंगा महंगा लेते ही हैं। आप इसको छोटा सा एग्जाम्पल ले लो यार कि हम लोग डोलो यूज़ करते हैं, करते हैं ना। आपको पता है Dolo is not a name of a दवाई, it's a name of company. उन्होंने डोलो 560 के नाम से उसको फेमस कर दिया, मतलब एक ब्रांड बना दी डोलो 560 के नाम से, उसका नाम फेमस हो गया, जबकि उसमें इंग्रेडिएंट पैरासीटामोल ही है, समझ रहे हो। और पैरासीटामोल आप पहले भी खाते थे। कहने का मतलब ये है कि इंग्रेडिएंट्स के नाम से नहीं जानी जाती दवाइयों को, ब्रांड नेम से फेमस कर देते हैं। जैसे Dolo in itself a brand, और वो अब उस नाम से बिकती है, हर कोई जाता है बुखार हुआ डोलो ले ली, डोलो ले ली, कोविड के बाद फेमस हो गया। उस पर एक रिपोर्ट भी कुछ दिन पहले आई थी कि डोलो वालों ने बहुत सारे पैसे खर्च किए थे डॉक्टरों को फॉरेन ट्रिप्स विप्स कराने में, जब उन्होंने डोलो रिकमेंड करना शुरू किया था। AFSPA extended in four district of Assam, तो ये न्यूज़ देखो यार, पढ़ सकते हो। AFSPA के बारे में डिटेल में हमने लास्ट वीक ही किया है, तो I am not going to repeat it, ठीक है। अच्छी न्यूज़ है। ये जो नए डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो आपसे पूछेंगे नहीं कि नाम बताओ, तो कोई काम नहीं है। यहाँ पे देखिए एक अभी एक बड़ा अच्छा आर्टिकल है ये, ठीक है, Vachathi Judgment. देखो 1992 में एक वचती ट्राइब है तमिलनाडु की, वो एक जंगल में रहते थे, तो वहां पे कुछ फॉरेस्ट ऑफिसर्स 240 250 के आसपास पहुंचे, उन्होंने उनको उस जगह से निकाल दिया। वहां उनके ऊपर आरोप लगे कि वो सैंडलवुड की चुपके करके बेचते हैं, ये करते हैं। वहां पे एक लड़की थी, उसका रेप किया गया था। ये सारी चीज़ें हुई थी। जयललिता जी की सरकार थी उस समय। इनके अगेंस्ट में एक्शन लेने के लिए जब ट्राइबल कम्युनिटी जो है वो आगे आई तो किसी ने कुछ सुनी नहीं गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के अगेंस्ट में। फिर इन्होंने कोर्ट में केस फाइल किया। 2010 या 11 में ट्रायल कोर्ट ने 240 या 230 लोगों को इसमें कन्विक्ट कर दिया कि भाई तुम लोग उत्तर तुम लोग दोषी हो, तुमने ट्राइबल कम्युनिटी को तंग किया है। फिर मद्रास हाई कोर्ट ने इस पर स्टे लगा दिया था और अब फाइनली मद्रास हाई कोर्ट का वर्डिक्ट आ गया है और उन्होंने जो है ये स्टे हटा के जो ट्रायल कोर्ट का कन्विक्शन था उसको सही ठहरा दिया है। तो ये एक छोटा सा मैंने आपको समराइज कर दी है चीज़ें। इसका जो कम्युनिटी का नाम था वो वच्छती ट्राइब थी, ठीक है। और ये जो जस्टिस पी वेलमुरुगन जो है इनके द्वारा इस केस को सुना गया था। क्लियर हो गया। इसके बाद देखिए अगला आर्टिकल जो है वो है Indonesia set to launch China's funded high speed rail first in South East Asia. इसका नाम क्या है? वूश।
बुलेट ट्रेन के कॉन्सेप्ट में Indonesia ने चाइना के साथ मिलकर इसको बनाया है। जॉइंट प्रोजेक्ट है Indonesia एंड चाइना का, ठीक है। 350 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड जो है ये ले सकती है। 7 बिलियन के आसपास इसमें, 7 बिलियन डॉलर के आसपास का इसमें खर्चा हुआ है इसको बिल्ड करने में। इसका नाम क्या है? वूश। कहाँ पे आई है ये? Indonesia में आई है। And this is first of its kind in South East Asia, ठीक है। चलिए तो अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या क्या देखा। लास्ट आर्टिकल हमने देखा Indonesia set to launch China funded high speed rail first in South East Asia, जिसको वूश का नाम दिया गया है। Then वचती ट्राइब वाला हमने आर्टिकल देखा, शॉर्ट में मैंने आपको समझा दिया है। AFSPA हमने डिटेल में किया ही हुआ है। यहाँ पे बेडाक्विलिन के बारे में हमने जाना, Generic Drugs क्या होती है वो भी हमने समझा। Oil firm raises ATF and commercial LPG prices, ये भी एक न्यूज़ थी, हमने देखा। गांधी जी के बारे में डिटेल में डिस्कशन किया है जो अभी उनके जयंती से रिलेटेड है और हमारे काम आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। प्लस अगर आप हमारे मॉक्स एंड कोर्सेज चाहते हैं तो do download our app and see the samples और इनरोल कर लीजिएगा उसमें, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए और आपके एग्जाम्स पास में हैं, थोड़ा कंसिस्टेंट रहो और मॉक में नंबर ऊपर नीचे होते रहेंगे। देखो क्या होता है ना, मॉक जो बनते हैं कोचिंग्स में अलग अलग लेवल पे अलग अलग मॉक बन जाते हैं। जो बनाने वाले हैं वो लोग भी कभी कभी किसी मॉक को बहुत टफ कर देते हैं, कभी किसी को ईजी कर देते हैं। तो नंबर फ्लक्चुएट होना बहुत ऑब्वियस है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी मॉक में 30 आ रहे हैं और किसी में 90 आ रहे हैं, ये गलत है, ऐसा हो भी नहीं सकता। होना क्या चाहिए कि अगर किसी में 90 आ रहे हैं तो किसी में सात सत्तर आ गए, 72 आ गए, या किसी में अगर 72 आ रहे हैं तो किसी में तुम 90 ले आओ, ये इतना फ्लक्चुएशन हो सकता है। बट ये नहीं हो सकता कि अगर आप कभी 90 लाते हो तो कभी फिर 20 25 ले आओगे। इतना फ्लक्चुएशन हो रहा है तो मतलब फिर अपने ऊपर क्वेश्चन करो कहाँ गलत जा रहे हो, ठीक है। तो ये वाली चीज़ थी। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।